important questions की series में आज जो question ले रहे हैं वो है हम एक equation को solve करना है और equation क्या है tan inverse under root x square plus x plus sin inverse under root x square plus x plus 1 is equal to pi by 2 यह inverse trigonometric function है यहाँ पर हमें x को solve करना है simplify करना है तो देखे हम कहां से start कर सकते हैं यह वाला expression जो है वो tan का है inverse में यह sin का है और यह pi by 2 है तो हमको यहाँ से सोचना पड़ेगा कि क्या pi by 2 sin inverse और tan inverse के बीच में कोई हम relation या कोई formula जानते हैं क्या वो तो नहीं जानते हैं तो अब हम यह जानते हैं कि हम expressions को convert कर सकते हैं जैसे इस expression को sign में बना सकते हैं ठीके ना इस expression को cos में भी लिख सकते हैं इस वाले expression के साथ भी ऐसा ही कर सकते हैं तो हमें यह hint दे रहा है pi by 2 कि हमें क्या करना चाहिए यह हमसे कह रहा है कि आप 10 को कॉस में convert करके ट्राइ करिए पहले ट्राइ करना पड़ेगा इसमें पहले आप कॉस में करके देखिए तो क्या हो रहा है क्योंकि यहां पर साइन इंवर्स दिस प्लस कॉस इंवर्स कुछ आ जाए तो शायद हम कुछ आगे बढ़ पाएं एक और हिंट हो रही है कि आप इसे कॉट में convert करके देखिए इस वाले इसको तो हम पहले यहां पर कॉस्ट में convert करने की कोशिश करता है अब देखिए हमने लेट कर लिया क्या लेट किया हुआ है कि टान इंवर्स गरते हम लिए kिप्रुशन करते हैं थो क्या है सकते हैं एक सक्वाइर प्लस एक से इकवोस तू टैन क्या लिए अब 10 A है तो ट्राइंगल बनेगा भई यह हो गया और 10 A है तो 10 किसके इको लोगा पर पेंटीकुलर एकस स्क्वार प्लस एकस और बेस उपाँ ठीक है तो यहां पर हम हाइपर्टियूस निकाल सकते हैं यह दिस स्क्वार प्लस दिस स्क्वार अरे क्या होगा लिगेंड हैंगे क्यों इसे स्क्वार अगल करेंगि देखो two एकस स्क्वार प्लस एकस क्या स्क्वार कैंगिए प्लस 1 का स्क्वायर केंगे तो भी निया रहेगा तो आहां से हमारे पास सुआ के एक्वाल आ गया सब्सक्राइब अब यहां से दिखो एक इसके एक्वाल होगा अब मैं आपको अभी यह explain नहीं कर रहा हूँ ज्यान दिखेगा apply कर रहा है कि कॉस inverse कोस यह वो होता है हमने यहां पर दोनों साइट पर कॉस इनवर्स लिया है तब यह expression लिखा गया है यह expression आपको फता है अब कि अब आप 2016 के बोर्स देने जा रहे हैं अब देखें A की ये value और A की ये भी value है तो अब हम इस A की value इसकी जगहें पर इसी A की ये value लिख सकते हैं यहाँ पर तो ये क्या होगा और cos inverse 1 upon under root x square x plus 1 plus थ्यान नहींगे मैं इस वाले expression को यहाँ लिख रहाँ plus sin inverse under root x square x plus 1 is equals to pi by 2 अब देखें यहाँ से एक formula बन रहा है क्या formula बन रहा है ये लिखा है cos inverse x ठीक है और यहाँ पर क्या है sin inverse x pi by 2 ये लिखें फॉर्मला क्या होता है formula ये है कि अगर sin inverse x है cos inverse x है pi by 2 तब ही ये true होगा न तो यहाँ से हम क्या करेंगे हम ये माल लेंगे कि ये जो लिखा हुए expression है ये this 1 upon x square x plus 1 root में इसके बराबर है तब ही expression valid है ठीक है ना रखो बई अगर ये expression आ रहा है तो ये तभी आएगा जो यहाँ पर लिखा हुआ और यहाँ पर लिखा हुआ है वो सेम हो इस formula की help से ठीक है तो हम क्या लिख सकते हैं 1 upon under root x square x plus 1 is equal to under root x square x plus 1 यह लिख सकते हैं अब देखे इसको उदर ले गए तो 1 is equal to x square x plus 1 इतना समझ में आ गया होगा कि जब इसको इससे multiply करेंगे तो root है दो root का into करेंगे तो root रट जाएगा यहाँ से cancel कर दो 1 1 x square plus x is equal to 0 इसको solve कर लिजे तो क्या जाएगा x square x is 0 x common लिया x plus 1 is 0 x is 0 x is minus 1 यह हमारे पास इस equation के solutions होगे करेंगे करेंगे